हेलो एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है पुरानी टी शर्ट को लेकर। जिनके घरों में पुरानी टी शर्ट पड़ी रहती हैं उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। एक सिस्टर ने मुझसे कहा था कि आपके जो वीडियो होते हैं बहुत इजी होते हैं, आसानी से हमें समझ में आ जाते हैं, तो आप हमारे लिए और एक ऐसी वीडियो अपलोड कीजिए। तो मैंने उन्हीं की बात को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो अपलोड की है, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने पजामी से पर्स बनाना बताया था और आज मैं इसमें आपको ऐसी ही कुछ अच्छी सी चीज़ बताने वाली हूँ। आप सभी बने रहिएगा। तो टी शर्ट को मैंने कट कर लिया है और अब हमें क्या करना है, नीचे की तरफ से जहाँ पर इसके चाक खुले हुए होते हैं टी शर्ट के, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा कट लगा देना है इस तरीके से। अगर आपकी टी शर्ट में कट नहीं है इस तरीके लगे हुए तो आप ऊपर की तरफ से भी इस तरीके से मोड़ सकते हैं, जैसे नीचे यहाँ पर सिलाई लगी हुई होती है, क्योंकि इसमें ना अंदर डोरी आराम से चली जाएगी, इसीलिए मैं नीचे से यूज करने वाली। चाहे तो आप ऊपर की साइड से भी इसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये कॉर्नर इसे कट कर लिए हैं और इसमें होल हो गए हैं चारों कॉर्नर में। अब हमें क्या करना है, चाहे तो आप दूसरी साइड से भी इसे अंदर की तरफ का इसे फोल्ड कर लीजिए ताकि इसमें आप बाद में डोरी डाल सकें। तो आपको कौन सा आइडिया पसंद लगे आप वो कर लीजिए। यहाँ पर इस तरीके से देखिए, इधर से भी आप इसे यूज कर सकते हैं डोरी डालने के लिए। तो अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पर इसे टी शर्ट को उल्टा कर लेना ताकि मैं इसमें सिलाई लगाऊं। और सबसे पहले मैं जो इधर का ऊपर वाला हिस्सा था थोड़ा आपको दिख रहा होगा बाजू के साइड से टेढ़ा मेढ़ा ये, तो इसे मैं इक्वल कर लेने वाली हूँ काट करके। तो यहाँ पर मैंने कट कर दिया है और अब हमें इसमें ना सिलाई लगानी है। चाहे तो आप मशीन से लगा लीजिए, चाहे फिर धागे से भी आप हाथ से भी इसे सिल सकते हैं, आपकी मर्जी है। आपके पास सिलाई मशीन नहीं है तो आप इसे हाथ से भी आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पर सुई से मैं सिलाई लगा देती हूँ इसमें। और हमें क्या करना है, थोड़ी सी दूर यहाँ पर हमें छोड़ देना है एक इंच के करीब।
फिर हमें इसमें सीधी सीधी सिलाई लगा देनी है। चाहे तो आप मशीन से इसमें सिलाई लगा लीजिए, चाहे फिर हाथ से लगा लीजिए। कुछ बहनों के पास मशीन नहीं होती है तो उनके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है कि आप अच्छा धागा लीजिए, मोटा वाला ऊन हो तो ऊन ले लीजिए, वो आप इसमें लगा दीजिए सिलाई में, तो काफ़ी मजबूत हो जाता है, वो सिलाई निकलती भी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, कुछ ही मिनटों में एक बहुत ही बढ़िया सी चीज़ बनाकर मैं तैयार करके आपको यहाँ पर दिखा देने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। थोड़ा सा मैं यहाँ पर छोड़ दूँगी और फिर ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे।
बेकार टी शर्ट घर में बहुत ज़्यादा पड़ी हुई होती हैं, अगर ऐसे यूज़ कर लें। वैसे तो बहुत सारे यूज़ हैं टी शर्ट के, तो काफ़ी सारे यूज़ हैं, लेकिन मैं आपको जो बताने जा रही हूँ आशा करती हूँ आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगाकर कंप्लीट कर ली है और अब हमें क्या करना है, इसमें डालने की बारी आ गई है डोरी। तो डोरी मेरे पास अभी नहीं है, मैं मार्केट से बाद में लेके आऊँगी। अभी फ़िलहाल दुपट्टे की जो किनारी होती है साइड साइड की दोनों तरफ से मैं निकाल देती हूँ। पुराना दुपट्टा है ये, तो ये किनारी भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको यही डाल के दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपके पास अच्छी सी डोरी है तो आप वो डाल दीजिए। जैसे लोअर वगैरह में डोरी होती है ना, कोई पुराने लोअर पड़े रहते हैं उनके अंदर आपने देखा है डोरी होती है, अगर आपके पास वो है तो वो डाल लीजिए, वो भी अच्छी रहती है। या और थोड़ी मोटी सी डोरी आप बाज़ार से अच्छी सी देख कर ख़रीद कर लाएंगे तो उसका लुक थोड़ा सा और अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये पट्टियाँ कट कर ली हैं यहाँ पर, और अब हम इसमें डालेंगे ये। तो यहाँ पर देखिए सेफ्टी पिन मैंने उठा लिया है और इस सेफ्टी पिन की सहायता से हमें ये पट्टी इसके अंदर डाल देनी है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये नीचे सिलाई पहले से लगी हुई थी, मैंने नीचे सिलाई नहीं लगाई है, बस थोड़े से कॉर्नर कट किए थे मैंने यहाँ पर। और देखिए आराम से ये जो मैंने डोरी बनाई है इसकी, आराम से इसके अंदर डल जाएगी सेफ्टी पिन की मदद से। तो ज़्यादा सिलाई भी नहीं लगानी पड़ी और ज़्यादा टाइम भी मेरा वेस्ट नहीं हुआ इसमें। तो एक साइड तो मैंने डोरी डाल दी है और दूसरी साइड भी हमें दूसरी डोरी डाल देनी है। यहीं पे बस थोड़ा सा ध्यान धरने वाली बात है कि हमें डोरी कैसे लगानी है, बाकी सारा कुछ सीधा सिंपल है, एकदम बन जाता है। तो दूसरी डोरी भी हम इस तरीके से इसमें डाल देने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने कट कर लिया, जितना फालतू था इस डोरी को मैंने यहाँ पर कट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद हम इन डोरियों को नीचे के साइड, जब हमने सिलाई करते समय थोड़ी सी जगह छोड़ी थी, वहीं पर हमें इसे सेट कर देना है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें सेट कर दी है ये, और ये बन गया एक हमारा बहुत ही अच्छा सा बैग। जी हाँ, अब मैं आपको इसमें किताब भी रख के दिखा देती हूँ। अगर आपके बच्चे ट्यूशन वगैरह जाते हैं ना तो आप वहाँ के लिए इसे बना के रख लीजिए, बड़ा ही सुंदर भी लगता है और अच्छा भी लगता है। बस इसमें डोरी थोड़ी अच्छी डाल दीजिए, फिर देखिए इसका लुक। तो यहाँ पर देखिए किताब रखने के बाद इस तरीके से डोरी खींच दीजिए, फिर आपका बैग बंद हो जाएगा और फिर आप इसे अपने कमर पे लटका के कहीं भी जा सकते हैं, मार्केट जा सकते हैं या फिर बच्चे हैं तो स्कूल जा सकते हैं या ट्यूशन वगैरह जा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा सा बैग बनकर तैयार हो जाता है मिनटों में और बिना किसी खर्च के। तो यहाँ पर देखिए इसका फाइनल लुक कुछ ऐसा आया है फ्रेंड। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये बैग कैसा लगा। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।